और भाई लोग क्या हाल है? ये वीडियो स्पेसिफिकली जो लोग अभी अपना बॉडी बिल्डिंग करियर शुरू कर रहे हैं, fitness करियर शुरू कर रहे हैं और जिनके पास बजट का इशू है, जिनके पास बहुत कम पैसे हैं और समझ नहीं पा रहे कि कहाँ पे इन्वेस्ट करना है, क्या क्या सप्लीमेंट लेना है, because अगर आप fitness की बात करो तो हज़ारों सप्लीमेंट है, लेकिन आप कैसे डिसाइड करोगे कि आपके लिए कौन सा सप्लीमेंट यूजफुल हो, जो पॉकेट फ्रेंडली हो और जो सच में आपको रिजल्ट दे। देखो एक चीज़ आपको समझना पड़ेगा, जो बिगिनिंग फेज होता है ना, उस समय फाउंडेशन तैयार हो रहा है, नींव रखी जाती है। अब बिगिनिंग फेज में कुछ गलतियां अगर आप कर रहे हो, जैसे कि आपने जिम ज्वाइन किया, जिम ज्वाइन करते ही आपने प्री वर्कआउट ले लिया, आपने बी सी डबल ए ले लिया। आपको एक बात समझना होगा कि मैं Supplements के खिलाफ नहीं हूँ, ऑब्वियसली मैं आपको गाइड भी करता हूँ, बताता भी हूँ कि किसको कौन सा सप्लीमेंट लेना चाहिए, लेकिन अगर आप शुरुआत कर रहे हो तो बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको अपनी बॉडी की नेचुरल टेंडेंसी समझनी पड़ेगी। शुरू में ही अगर आपने प्री वर्कआउट डाल लिया तो आप समझो कि आप हैबिचुअल हो रहे हो और आपने अपना नेचुरल स्ट्रेंथ फाइंड आउट नहीं किया कि मैं नेचुरली कितना लिफ्ट कर सकता हूँ। ये सारी चीज़ें कब काम आती है, जब आप एक इंटरमीडिएट लेवल पे पहुंच रहे हो, थोड़ी टेन्योरिटी आपकी हो गई है, तो आप अपने गोल के हिसाब से सप्लीमेंट चुनते हो। लेकिन मान लो आप बिगिनिंग फेज में हो और आपके पास कम पैसे हैं और आप सोच में हो कि कहाँ इन्वेस्ट करें, तो ये वीडियो आपको बहुत हेल्प करेगी, क्योंकि ये लगभग पाँच साल के एक्सपीरियंस से मैं आपको बताने वाला हूँ। जो चीज़ें आपको बिना हार्म पहुंचाए बॉडी में नेचुरली आपको हेल्प करेगी, ना सिर्फ मसल ग्रोथ करने में, क्योंकि सिर्फ मसल बड़ा कर लेना इज not fitness, अंदर से भी हेल्दी रखेगी, आपके बालों के लिए, आपके स्किन के लिए, आपके ओवरऑल लाइवलीहुड के लिए, आपके fitness के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाली है। मैं सीधा मुद्दे पे आता हूं और आपको बताता हूं कि अगर आपके पास बहुत ही लिमिटेड पैसे हैं तो आपको कहां कहां इन्वेस्ट करना चाहिए। अब मेरी प्रायोरिटी लिस्ट में सबसे पहले जो एक नेचुरल हर्ब आता है वो आता है अश्वगंधा। अब अश्वगंधा को लोग समझ नहीं पा रहे, उनको लगता है कि वो सिर्फ एक काम के लिए है, ऐसा नहीं है। अश्वगंधा भाई मल्टीपल बेनिफिट्स देता है। सबसे पहली बात, कम कॉस्ट में मिलता है, डेढ़ सौ रुपये, एक सौ सत्तर रुपये में आपको डब्बा मिल जाता है, जिसको आप दूध के साथ, पानी के साथ, पाउडर फॉर्म में, कैप्सूल फॉर्म में कंज्यूम कर सकते हो। अब अश्वगंधा जब आप अपनी बॉडी में डालते हो, खास करके आप बिगिनिंग फेज में हो, तो वो क्या करता है ये समझने वाली बात है। बिगिनिंग फेज में आप जब लिफ्ट कर रहे हो बॉडी में, क्योंकि आप डाइट जो है बहुत ज़्यादा चेंज अभी आपने किया नहीं, आपने जिम ज्वाइन किया है, अब यहाँ पे आपका एक रूटीन रहा है बहुत टाइम से, आप नॉर्मल लाइवलीहुड जी रहे हो, आप ऑफिस जा रहे हो, आप ट्यूशन जा रहे हो, अगर कॉलेज वाले कॉलेज जा रहे हो, लेकिन आपने चेंज क्या किया, आप अपनी बॉडी की कैपेसिटी को पुश कर रहे हो, आप बॉडी को एग्जॉस्ट कर रहे हो, समझो इस चीज़ को। तो यहाँ पे अश्वगंधा जब आप अपनी बॉडी में डालोगे भाई, तो दो तीन चीज़ें होगी। सबसे पहले अश्वगंधा जो है वो आपकी बॉडी में कॉर्टिसोल हार्मोन को डिक्रीज करता है। कॉर्टिसोल हार्मोन क्या है? कॉर्टिसोल हार्मोन जितना डिक्रीज होगा उतना टेस्टोस्टेरोन लेवल अप होगा। ये दोनों इस तरीके से चलता है। अब जैसे ही टेस्टोस्टेरोन लेवल अप होगा, सबसे पहले स्ट्रेंथ बढ़ेगा, मोटिवेटेड फील करोगे, कॉर्टिसोल नीचे जाएगा तो आपकी स्लीप क्वालिटी इंक्रीज हो जाएगी। स्लीप क्वालिटी इंक्रीज होने के साथ साथ क्या होगा, आपकी जो मसल रिकवरी है वो अच्छे से होगी। इतना ही नहीं, एब्जॉर्प्शन ऑफ न्यूट्रिशन है उसको अश्वगंधा बहुत हद तक प्रमोट करता है। तो अश्वगंधा आपके सप्लीमेंट लिस्ट में होना चाहिए अगर आप बिगनर हो तो। लिमिटेड क्वांटिटी में लेना, ओवरडोज मत करना, अदरवाइज किसी भी चीज़ का ओवरडोज आपके लिए इशू क्रिएट कर सकता है। दूसरा, एक प्रोटीन सप्लीमेंट। अब आप बोलोगे कि प्रोटीन सप्लीमेंट क्यों, मैं बताता हूँ। अगर आपका बजट है तो आपको प्रोटीन सप्लीमेंट ज़रूर लेना चाहिए, क्योंकि अगर मैं आपको बोल दूं कि आप घर के खाने से प्रोटीन फुलफिल कर सकते हो, कर सकते हो, लेकिन खाना कितना पड़ेगा ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। आप प्रोटीन सप्लीमेंट अगर लेते हो ना तो आपको प्योर फॉर्म में प्रोटीन मिलता है। मैं फिर से बोल रहा हूँ, अगर बजट है तो भाई, नहीं है तो फिर आप घर के खाने से काम चला सकते हो, लेकिन अगर बजट है तो एक अच्छा प्रोटीन सप्लीमेंट लो। यहाँ पे आपको एक बात समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि प्रोटीन सप्लीमेंट एक नेचुरल सप्लीमेंट होता है, मिल्क से डिराइव होता है। वे प्रोटीन की अगर मैं बात करूँ तो अब आपने मसल को तोड़ा है, उसको रिकवरी के लिए जिस क्वालिटी का प्रोटीन चाहिए ना, जो इंस्टेंटली उसको रिपेयर कर सकता है, आपके प्रोटीन गोल को मीट करने में हेल्प कर सकता है, वो काम प्रोटीन सप्लीमेंट करेगा। लेकिन अगर आप बिगिनर हो तो कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखना है कि बिगिनिंग फेज में हमें ना नॉलेज नहीं होती। ट्रेनर ने कोई सा भी डब्बा पकड़ा दिया कि भाई ये ले लो, स्टिकर उतार के दे दिया, आप ट्रस्ट कर लोगे, ऑब्वियसली आपको नॉलेज नहीं है। तो आपको ये देखना है कि जिस भी प्रोटीन सप्लीमेंट पे आप इन्वेस्ट कर रहे हो, पहला जितना उसमें मेंशन है प्रोटीन उतना उसमें सच में होना चाहिए, ऑथेंटिक होना चाहिए, ठीक है, और सर्टिफाइड होना चाहिए प्रोटीन सप्लीमेंट, नॉन ब्रांड। अब यहाँ पे मैं आपको एक सप्लीमेंट रिकमेंड कर सकता हूँ, जैसे Atom का ये वे प्रोटीन एंजाइम ब्लेंड है, और खास करके ये बिगनर्स के लिए क्यों अच्छा है वो मैं बताऊंगा। ये आपको मिल जाएगा Mawa malai फ्लेवर में। इसके लिए आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, वहां पे मैं डिटेल्स डाल दूंगा, वहां से आप चेकआउट कर सकते हो। अब सुनो कि ये बिगनर्स के लिए स्पेसिफिकली क्यों अच्छा प्रोटीन है, क्योंकि इसमें 27 ग्राम प्रोटीन तो आपको मिल ही जाता है, इसके साथ साथ 5.7 ग्राम बी सी डबल ए मिल जाएगा, 12.2 ग्राम इसेंशियल अमीनो एसिड मिल जाएगा और 4.5 ग्राम ग्लूटामाइन भी मिल जाएगा। तो ये बेसिकली एक ऐसा कॉम्बिनेशन है वे प्रोटीन के साथ साथ न्यूट्रिशन का ऐसा कॉम्बिनेशन है जो कि खास करके अगर आप बिगिनिंग फेज में हो, जैसा मैंने बोला कि बजट नहीं, आप बी सी डबल में नहीं इन्वेस्ट कर सकते, इसेंशियल अमीनो एसिड में नहीं इन्वेस्ट कर सकते, तो ये चीज़ें इस प्रोटीन सप्लीमेंट में आपको एक साथ मिल जाता है, जो कि आपकी रिकवरी को इन्हेंस कर देगा, आपके प्रोटीन गोल को मीट करने में हेल्प कर देगा। और इंपॉर्टेंट बात क्या है कि ये भाई हैवी मेटल टेस्टेड है, जीएमपी सर्टिफाइड है, डोप फ्री है। तो अब यहाँ पे अगर आप इन्वेस्ट करोगे ना तो आपको श्योरिटी रहेगी कि आपके जो पैसे हैं, हार्ड एंड मनी है, वो किसी अरे गहरे सप्लीमेंट पे नहीं जा रहा है, एक ऑथेंटिक और अच्छे सप्लीमेंट पे जा रहा है। तो आप इसके लिए डिस्क्रिप्शन चेक करना, वहाँ डिटेल्स डाल दूंगा, वहाँ से आप खरीद सकते हो इसको। अब तीसरा, कम कॉस्ट में बहुत ज़्यादा अगर आपको कोई चीज़ बेनिफिट दे सकता है जो मेरे लिस्ट में है, वो है मल्टीविटामिन। मैंने पहले ही बता रखा है। अब आपको एक चीज़ समझाता हूँ। मान लो ये प्रोटीन सप्लीमेंट आपने खरीदा, आपने 1500-2000 रुपये इन्वेस्ट किए इस पर मान लो।
अब 100-200 रुपए का मल्टीविटामिन जैसे ही आप बॉडी में डालोगे ना, तो इस प्रोटीन सप्लीमेंट का और पूरे दिन की डाइट का, जो आप प्रोटीन रिच डाइट ले रहे हो, उसका एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देगा। अब इसको मैं बहुत तोड़ के समझाता हूँ आपको। आपने डाला न्यूट्रिशन बॉडी में, प्रोटीन डाला, कार्ब्स फैट डाला, लेकिन बॉडी उसको एब्जॉर्ब कितना कर रही है, क्योंकि एब्जॉर्प्शन अगर नहीं होगा तो ना तो मसल रिपेयर होगा ना मसल मास गेन होगा। तो मल्टीविटामिन क्या करता है, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ न्यूट्रिशन, कुछ आप खा रहे हो वो आपकी बॉडी में लग कितना रहा है, एक लेमन लैंग्वेज में समझाऊं तो उस चीज़ को बढ़ा देता है। दूसरा, उसमें आपको ना कुछ इसेंशियल माइक्रो न्यूट्रिएंट्स मिल जाते हैं जो कि क्या करते हैं, रिकवरी इन्हेंस करते हैं, ओवरऑल बॉडी की फंक्शनैलिटी जो है उसको इन्हेंस करते हैं, और कॉस्ट बहुत कम रहता है। मैं ये नहीं कह रहा कि बहुत हाई क्लास ब्रांड का ही मल्टीविटामिन डालो, क्योंकि आप बिगनर हो, आपका बजट का इशू है, तो आप मेडिकल स्टोर पे भी जाके अच्छे खासे आपको मल्टीविटामिन मिल जाते हैं। और एक चीज़ का ध्यान रखना कि अगर उसके साथ साथ आपको जिंक मिल जाए तो वो एक बहुत ही ज़्यादा आपके लिए प्लस पॉइंट हो जाएगा, क्योंकि जिंक भी बॉडी में नेचुरल अकरिंग टेस्टोस्टेरोन जो होता है उसको बैलेंस करता है। तो इस तरीके से अगर आप अपने सप्लीमेंट स्टैक में एक अश्वगंधा, एक मल्टीविटामिन कंबाइंड विथ जिंक और एक अच्छा प्रोटीन सप्लीमेंट डालते हो तो इसके बाद आपको कोई भी और चीज़ लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और मैं फिर से इस चीज़ को हाईलाइट कर रहा हूँ कि ये टिप्स जो है ये बिगिनर के लिए। ऑब्वियसली जब आप इंटरमीडिएट लेवल पे पहुंचोगे आपकी वर्कआउट की इंटेंसिटी बढ़ेगी, आपके गोल्स चेंज होंगे, बहुत सारी चीज़ें होगी, तो वहाँ पे different supplement different different role play करता है जो आप अपने हिसाब से इंक्लूड कर सकते हो। लेकिन बिगिनिंग फेज में जितना नेचुरल और बेसिक सप्लीमेंटेशन रखोगे उतनी अच्छी आपकी नींव बनेगी, आप नेचुरली अपनी कैपेसिटी चेक कर पाओगे, नेचुरली मसल ग्रोथ कर पाओगे और बाद में अपने गोल के हिसाब से चीज़ों को कस्टमाइज कर सकते हो। So that will be all. I hope आपको वीडियो पसंद आई है और आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया हो। फिर से बोल रहा हूँ, बिगिनिंग फेज बहुत इंपॉर्टेंट होता है अपने नेचुरल स्ट्रेंथ को चेक करने के लिए, अपना अच्छा फाउंडेशन बनाने के लिए। तो किसी के बहकावे में आके ऐसी गलती मत करना कि भाई पहले दिन से दूसरे दिन से ही प्री वर्कआउट आप लेना शुरू कर दो या कुछ फैंसी Supplements डालो। नहीं, हर चीज़ का एक सही टाइम होता है, सही टाइम आने पे सही चीज़ करोगे तो रिजल्ट अच्छा मिलेगा। दैट विल बी ऑल. मिलते हैं बहुत जल्द नई वीडियो के साथ। Till then stay safe, take care, bye bye.